जैजै श्रीहिता राम जड़ छेतन जग जीव जत सकल राम मैं जान बंदव सब के पद कमल सदा जोरी जुग पान राम सब जगए सरूप से ब्यात हैं और वो एकी हैं वो ही शर्शतिमान हैं और ये राम नाम उन्ही राम का तुर्य रूप है इन्ही जो तुर्य रूप राम है इन्ही से इनके जागरत रूप जो स्री राम चंद्र जी हैं दस्रत नंदन स्री राम जी हैं उनकी पत्ति हुई और इन्ही राम जी की जो प्रेना है वही पराशक्ति या ब्रह्म है और ये एक दर्पन की भाती है जिसमें राम जी की कल्पना उनकी प्रियना शक्ति बिविन्न सो रूपों में अनेक प्रतिविम्मों के रूप में दिखाई दे रही है जो की विश्व रूप है और यही विश्व रूप चार यूगर के रूप में अलगलक विवाजित होता है सत्युक निरिकाल रूप से है और त्रेता में एक टोथाई दौपर में आदा और कलिकाल में कलिकाल पूर्ण विकाल रूप हो गया जैसे जो गंदिकी होती है असोचुता होती है वो सोता ही होती है लेकिन साफसपाई करने से होती है ग्यान का सवभाब घटने का है और भक्ति या प्रेम इसका जो सवभाब है ये निर्नतर वर्ने का है कहने का तात्पर बस यही है कि वो एक ही है जो इसका अनेक सुरूपों में बिवक्त हो गया है उस एक सुरूप को ही अलग अलग रूपों में देखना वो ग्यान है और उस एक सुरूप श्री राम जी से जो प्रेम हो जाना है वो ही भक्ति है यदि कोई सादक सब सादन का सार छोड़ केवल एक राम नाम का अश्रे ले ले तो उसको ये ग्यान भी प्राप्त हो जाता है और लाम जी से प्रेम होने के पश्चाद उसको भक्ती यूग की भी प्राप्ती हो जाती है और वोही भक्त सब साधन को छोड़कर जब लाम लाम जपने रखता है तो वो लाम जी को अतिशय प्री हो जाता है और वो, बो से सभी प्रिकार के भह से मुक्त कल देते हैं वो से निर्भय बना देते हैं हला लेंबा, विषया लेंबा मिलतो मकुम्बा, कोतो भयम फिर किसी वश्तु का, किसी भह का उसके जीवन में कोई स्थान नहीं रहता और वहला उनके भक्त को कोई सता कोई प्रशन कैसे का सकता है क्योंकि वही राम हर किसी जीव मात में चेत्रा रूप में विद्धमान है और वही जीव मात के एक मात अधार है इसलिए माना शरीक को प्राप्त करने का एक मात एक ही लक्ष है देह धरे कर यह फल भाई भजी राम सब काज बिहाई कवों करी करुणा नर देई देदी इश बिनुहे तुसनेही यह मानब शरी मानब दे हमें किसी हमारी तबस्या किसी पुन्य के फल के कान नहीं मिला है यह जब उनकी अहितुकी दया हो जाती है उनकी अहितुकी किर्पा हो जाती है तब वो यह मनश शरी प्रिदान करते है यह संसार भगवान का विश्व रूप जिसे भगवान ने अतिशे दुष्ट और दुख रूप कहा है एक दुष्ट अतिशे दुख रूपा जामस जीब परा भवकूपा दूसरा उनका ब्रह्मु रूप है जिसे विद्यमाया यह पारशक्ती भी कहते है और यह कैसा है एक रचाई जग गोने बस जाके जिसने इस संसार किछना करी है प्रभू प्लेरित नहित निजिबलता के उसका अपना कोई बल नहीं है वो भगवान की प्रेणा के नुसर ही काल करती है जैसे उधान के सूप में समझे जैसे नाजी का जब महु हुआ था तो नाजी को जो विश्मु महीनी का नगर दिखा जिसके महास्थे भी आपर सुम्बर हुआ वो भगवान की विद्यमाया थी जो भगवान की प्रेणा भगवान की इच्छा के कान ही क्रियाशील होई थी और इस ब्रमुरूपी दरपण में ही राम जी का ये विश्मु लूप दिखाई देता है जैसे दरपण में देखने पर मुख तो दिखाई देता है लेकिन वो हमारा मुख नहीं है वो दर्पन ही मुख्र के रूप में दिखाई देता है उसी प्रिकार इस ब्रह्मूर्पी दर्पन में जो विश्व रूप दिखाई देता है यह संसार दिखाई देता है वो है नहीं वास्तम में यह जो ब्रम है यही विश्वी रूप के रूप में दिखाई देता है जैसे हम कोई सुपने देखते हैं तो सुपने के अंदर जो हमारी कलपनाए है वो ही तो में दिखाई देती है हमारी कलपना ही हमें सुपने के रूप में दिखाई देती है और दिखाई कहा देती है वो हमें हमारे चित्र में दिखाई देती है अब चित्र तो है लेकि चित्र में दिखाई देने वाले ये जो कल्पनाए है ये नहीं है ये वस्तुता असत्त है और ये संसार है ये रामजी की कल्पना है जो चार योगो को मिलाके जो एक कल्प बनता है वो चार अलब 35 करोड वर्षका है तो ये पूरी उनकी कल्पना है ये पूरी उनकी कल्पना है लेकिन उनकी कल्पना और हमारी कल्पना में अंतर क्या है कि उनकी कल्पना उनके दोड़ा नचाईगी तो है लेकिन उनकी कल्पना पे उनका नेंतर है वो जब चाहे जो चाहे जैसे चाहे परवर्तित कर सकते हैं लेकिन हमारी कल्पना में हम अपनी कल्पना के वशिवूत रहते हैं और जब हम अपनी ही कल्पना को नहीं परवर्तित कर सकते तो फिर हमारे सामने ये जो संसार है, जो जो भगवान की कर्पना है, उसको तो हम परिवर्टित कर ही नहीं सकते, रामकीन चाहि सोही होई, वही होगा अब हम सो रहे हैं सुपने देख रहे हैं हमने कोई सुपने देखा तो उसको हम परिवर्थित कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते लेकिन उसी समय हम जाग जाएं हम जागरती में आ जाएं अब वो सुपने तो हमारा है हमें पता है कि सुपने में क्या क्या था अब जब हम जाग गए हैं, जागती मा गए हैं तो अब हम अपने सुपन की जो कलपना है उसको हम पवर्तित कर सकते हैं क्यों? क्योंकि अब हम जागती मा गए हैं और राम जी वो यही कलपना रूप से हैं विश्यूरूप से है, ब्रहम रूप से है, जागति में भी है, वो संसाल रूप से भी है, इसलिए वो जब चाहे तर इसमें परिवतित कर सकते हैं, हो यह सोई जो राम रची राखा, और जैसे हमने सुपने देखा सुपने में भैवीत हो गए अब हम जागे तीमा आगे न अब जागे तीमा आगे तो भैर रहेगा नहीं रहेगा यह दिपे हम उसे पैवर्टित कर सकते है हम विचार करें नहीं भैवीत होंगे हम इसको परिवर्टित कर देंगे लेकित अब तो जाग गे ना अब तो पता चल गया यह आ सकते है यह तो कुछ था ही नहीं तो परिवर्टिन की आवश्चक्ता भी नहीं होगी और भै भी नहीं होगा उसी प्रिकार इस संसार में जब राम राम कलते हुए आत्मे ग्यान हो जाता है समझ में आ जाता है जागती को प्राप्त हो जाते है तब यह समझ में आ जाता है कि संसार राम जी का कल्पना उप है फिर इसको परिवर्टित करने की आवश्चक्ता भी नहीं होती क्योंकि फिर ये ग्यान हो जाता है कि ये असत्य है सत्हरी भजन जगत सबसपना और इसी को ब्रम ग्यान कहते है कि संसार असार और असत्य लगने लगता है लेकिन आज कैसे में में ब्रम ग्यान बिन नारी नर करही न दूसर बात लेकिन ये आवशक नहीं है कि एक बार आप में ग्यान हो गया, इस विश्वूरूप से वहाँ निकल गए तो फस नहीं सकते हैं, जहां थोड़ी सी असावदा हुई कि ये विश्वूरूप उन्हां अपनी गिरत में ले लेगा, तो इससे बचने के लिए फिर राम नाम है, जाने हुट तभ ही जीव जग जागा, जब सब विशय बिलास बिलागा, और सबसे वेरा गुत्मन कर देता है, और राम नाम लेते लेते राम नाम करते करते ये भी पता लग जाता है, कि अगुन सगुन मिच नाम सुसा की उभहे प्रभोत चतुर दुवाशे, कि नाम दोन केवल यही है, जो तुर्य रूप है, और राम नाम करते करते, ये सोता ही आभास होने लगता है, कि विश्वरूप उनका सुक्न रूप है, जो ब्रम रूप है, वो शुश्रूप है, जो जागर्त रूप है, वो धनश्वानeur धारी, श्री राम चंद्य जी, और यह बात, भली भाती समझ में जाती है कि राम जी ही सब रूपों में है, बाकी जितने रूप है वो सब जूटे हैं, जो राम जी का रूप है वो ही एक मात्र सकते हैं, और ये समझ में आने के बाद कि सब रूपों में, सब सो रूपों में एक मात्र मेरे श्री राम चंद्री जी है, मन तो सहज ही भक्ति योग की प्राप्ति विए आती है भक्ति तात अनुपम सुक्मूला मिलहिस्ति संत हो ही अनुकूला राम भगति मनी ओरे बस जाके दुखलब लेशन सपने हुताके बास्तम में तो यह संसार राम जी का दुष्ट दुख रूप है यह दुख ही देने वाला है लेकिन यह उनके भक्त को दुख नहीं दे पाता क्योंकि भक्त राम जी को प्रिये है तिनित्रे पुनी प्रिये मोहिनी जिरासा जही कति मोर न दूसा रासा इसलिए संसार दुष्ट और दुख रूप होने के बार भी उनके भक्त को सता नहीं पाता है, उनके भक्त को दुख नहीं दे पाता है, इसलिए दुख लबलेशन सबने होता के, इसलिए सुपने में भी उसको दुख की अन्बूती नहीं होती है उम्मदार जोशित की नाई सब ही नचावत राम गुसाई वो तो कटपुत्ली की भाती सब को नचाने वाले हैं अब सामने तुम्हाई जन्म जन्म का दुश्मन ही क्यों लखाड़ा हो उसको भी नचाने वाले वही तो है उनकी इच्छा है प्रेम करेंगे वो तो तुमसे तो गले रगा लेंगे वो क्यों मालेंगे तुम्हें नचाने वाले तो गही है न वो तो जानते हैं कि यह सामने जो खड़ा है वो मेरा है और इसके सामने जो खड़ा है इसको नचाने वाला मैं हूं यह तो मेरी इच्छा क् वक्त सबसे वह राता है सबसे ने वह राता है और बल जहां बल की बात आजाए तो सकल सुदासर जो रही जो जहारा राम ही समान ना जीत नहारा तो फिर हमारे रगुनाच जी को कोई जीतने वाला प्यादा नहीं हुआ एशर जो हमारे रगुनाच जी है को मल चित अति इन देला कारण बनि रगुनाच पला वह रहां का नाम ये एक ही है नाम का असरे ले लो तो नाम का असरे ले लिया वो तो एक ही है इसलिए यदि उनसे सम्भ का अनुभब ना हो उनसे प्रेम ना हो उनसे लगाब ना हो तो भी यदि नाम का आशरे ले लिया जाए यदि जीवा को नाम में लगा दिया जाए तो सहजी श्री रगुनाद जी की प्राक्ति हो जाती सहजी उनसे प्रेम हो जाता है जिस तरह हमारा नाम हमारे शरी से जुड़ा हुआ है यह हमारे शरी से दूर नहीं होता यह हमारे शरी के साथ अननुभ से जुड़ा हुआ है उसी प्रिकार यह राम नाम और राम जी है जहां राम जी का नाम है जहां राम जी का नाम आपकी जी ही नहीं सकते, किसी भी परिस्थिति में नहीं, और यह कोई बात नहीं है, यह कोई बात नहीं है, यही नाम जी को देखा नहीं, राम जी के सोरव को नहीं लेकिर राम राम करो, तुम से प्रेम हो जाएगा। यह ऐसी नाम की महिव है। ऐसे नाम में लगने के लिए, कि वल एकी बात, राम जी का एकी संकल्प, कि एक बहुरो सो एक बल एक आस विर्श्वास, एक राम रगुनात हिति, चातक तुल्सी रास। शरंधा सब में सब भगवान की विभूतिया हैं सब भगवत सो रूफी हैं लेकिन इस्टे देव संका जी भी कहते न वहीं मेरे इस्टे देव हैं ब्रह्मा जी को प्रणाम कर लिया और जो भी आ गया सामने सब को प्रणाम कर लिया यहां तक कि जो संका जी को राम राम सुनाता है संका जी उसको प्रणाम कर लेते हैं लेकिन इस्टे देव मेरे भी एक हैं इसलिए इस्टे देव एक ही रखे एक के ही आशिर तरिये एक के बल के भरूस तरिये एक बही विश्वास कीजिए राम राम करिये नाम जब करिये